चलिए आज बनाते हैं कच्चे आमों की रेसिपी बेंगोली स्टाइल में जो हम बस्पन में बहुत खाया करते थे ये रेसिपी सबके मुँ में पानी लाने वाली और बहुत लल्चाने वाली है तो वीडियो को अंतक जरू देखिएगा तो चलिए ले लेते हैं आम जो हमारे घर में पेल लगे हैं हम उसी से ले लेंगे लेकिन तोड़ेंगे नहीं क्यूंकि हमें पका हुँ आम खाना है तो आम जो है हवा से वैसे ही बहुत गिरते रहते हैं तो आम हम जो नीचे गिरे हुए होंगे वही लेंगे हम तो देखते हैं कि नीचे आम है की नहीं तो बहुत सारे आम जो है हमें मिल गए हैं देखिए इस आम को हम फटा-फट से भर लेते हैं अपने टोकरी में ऐसा लग रहा है कि अभी अभी डाली से तूट के गिरा है एकदम ताजे है आम यह आम की रेसिपी जो है बहुत ही मज़ा आने वाला है तो रेसिपी को अंतक जरूर देखिएगा मेरे वीडियो आपको अगर अच्छ लगते हैं तो मुझे अपना प्यार देने के लिए वीडियो को एक लाइक और शेर जरूर कर लिजेगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लिजिए ऐसे ही वीडियो पाने के लिए तो देखिए आम हमें कितने सारे मिल गया है और ऐसे आम रोजी गिरते रहते हवा से पता नहीं बड़े होने तक और पकने तक कितने रुकेंगे आम तो देखिए इस वाले पेड में बहुत ही फूल आया था आम का तो इतना ही बचे है इसमें जादा नहीं बचे है थोड़े बहुत अगर इतने भी रह जाए तो कम से कम 20-30 किलो आम तो रुकी जाएंगे क्यूंकि ये वाली जो आम है अभी छोटे-छोटे से है ये बहुत बड़े-बड़े होते है बंबया कहते हैं हम इसको आप इसको क्या कहते हो कमेंट में जरूर बताइएगा तो देखे ये बड़े वाले जो पेड़ है हमारा इसमें काफी आम है अगर ये आम सारे रुक जाए तो ये तो ट्रक भर जाएगी एक पूरी लेकिन अभी आंधी तुफान आना बाकी है तो भगवान करे इस बार आंधी तुफान ना आए और मेरे सारे आम रुक जाए पेड़ों में और पके हुए आम हम खा सके खूब और अगर फिर भी गिर गए कच्चे हाम तो इसको हम इस तरह से खा लेंगे बैसे तो कच्चे आमों की बहुत सारे रेसिपी है लेकिन ये जो रेसिपी है हमारी जिन्देगी की सबसे पहली रेसिपी है जो हम बस्पन से लेके अब तक बनाते हैं और अब तक हमें बहुत ही पसंद है तो इस रेसिपी का नाम है आम मखा हम बनाएंगे बेंगोली स्टायल में आम मखा जो हम बना बना के खाते थे छीना चप्टी करके सहलियों के साथ भाइ बहन के साथ और आपको एक बात बताओ मेरे पापा को भी ये आम मखा बहुत ही पसंद है तो ये वाली रेसिपी बनाते बनाते जो है पापा ममे की याद आगी तो मन लिए एक केले के पत्ते और दरात इससे मैं पतले पतले करके काट लूँगे आम को इस तरह से और इसके बीजों को भी इसी तरीके से निकाल लेंगे देखिए आसानी से निकल आ रहा है बहार आम को जितना पतला काटेंगे उतना ही ज्यादा टेस्ट आएगा आम मखा में हम आम मखा कहते है वैसे आम चाट भी कह सकते हो चट पटा तो काट लिया और ले लिया दो मिर्ची और इसको गैस पे जला लेंगे इस तरीके से वैसे आप भून भी सकते हो तेल से देखिए जले-जले से बन गया है तो मैंने ले लिया सिल्वर्टे और मिर्ची दोनों को इस और बहुत ही जल्दी फटापट पीस के तयार हो जाता है इस तरीके से हमें पानी डालने की कोई जरूरत नहीं है तो इसको हम पीस लेंगे दर दरा तो ये पीस चुका है इसको हमने खटक कर लिया है अब इन मसाले को हम डाल देते हैं आम के उपर क्यूंकि ये आम चाड बना थोड़ी टाइम के लिए क्यूंकि ये मुलायम हो जाएगा और इसमें डाल देंगे आदे चमस के करिप चीनी इसको डालके भी अच्छे से हथ से मिलाना है फिर आप इसको खाईए देखिए ये कितना मुलायम हो चुका है और इसको बनाने के लिए ज्यादा टाइम भी नह ले लिया केले का पत्ता केले के पत्तों में खाने का मजा ही कुछ अलग होता है तो देखिए ये सब बच्चों के लिए खाने वाले बहुत है तो आपको ये रेसिपी अच्छे लगे तो लाइक शेयर जरूर कर दीजेगा मिलते हैं एक ने रेसिपी के साथ तब तक के बाइ बाइ